प्रश्न संख्या एक, खाली स्थानों को भरें। तो प्रश्न संख्या एक का क तीन और पाँच का औसत। तो औसत का फॉर्मूला होता है औसत बराबर होता है संख्याओं का योग बटा संख्याओं की संख्या। ठीक है, औसत का ये फॉर्मूला होता है, सूत्र होता है। तो तीन और पाँच का औसत पूछ रहा है, तो औसत निकालना है यहाँ पे। तो संख्याओं का योग, यहाँ पे तीन को पाँच से जोड़ देंगे, जो भी संख्या दिया हुआ है उसको जोड़ देंगे, बटा संख्याओं की संख्या। तो संख्या कितना है, तीन और पाँच, यानी दो संख्या है, एक संख्या दो संख्या, तो दो से भाग दे देंगे। यानी औसत बराबर क्या होता है, संख्याओं का योग बटा संख्याओं की संख्या। ठीक है, यानी जितना भी संख्या रहेगा उसको पहले जोड़ लेंगे और उसके बाद संख्याओं की संख्या, यानी कितना संख्या है, यहाँ पे दो है, देखिए तीन और पाँच, दो संख्या हुआ तो दो से भाग दे देंगे, तो कितना आ जाएगा, पाँच तीन आठ बटा दो बराबर दो से आठ को भाग देंगे तो कितना आएगा, चार। तो तीन और पाँच का औसत कितना हो गया, चार। तो का में हम चार भरेंगे। ठीक है, तो इसी ये फॉर्मूला को हमें याद कर लेना है, औसत बराबर संख्याओं का योग बटा संख्याओं की संख्या, क्योंकि प्रश्नावली चालीस में इसी फॉर्मूला पे सब बनेगा। अब ख में तो क का उत्तर आ गया है चार, खाली स्थान में हम चार भर देंगे क में। ख पाँच और नौ का औसत, तो पाँच जोड़ नौ, यहाँ पे भी देखिए दो संख्या है, पाँच और नौ, एक संख्या हो गया पाँच और एक संख्या नौ, तो दोनों मिलाकर दो संख्या हुआ, तो दोनों को जोड़ करके दो से भाग दे देंगे, संख्याओं का योग बटा संख्याओं की संख्या। तो नौ पाँच कितना हुआ, चौदह, दो से चौदह को भाग देंगे कितना आएगा, सात आएगा। तो पाँच और नौ का औसत हो गया सात। ग में ग में है चार तीन आठ का औसत, तो चार जोड़ सबको जोड़ देंगे पहले, तीन जोड़ आठ। अब यहाँ पे कितना संख्या है, तीन संख्या है, एक दो तीन, तो तीन से भाग देंगे, यानी जितना संख्या रहेगा उससे भाग दे देना है और और जितना भी संख्या रहेगा सबको जोड़ देना है। तो औसत बराबर संख्याओं का योग यानी जोड़ना है बटा संख्याओं की संख्या, यानी जितना संख्या है उससे भाग दे देना है। तो कितना होगा, चार तीन सात, आठ सात पंद्रह, पंद्रह बटा तीन, तो कितना आ जाएगा इसका औसत, चार तीन आठ का, तो पंद्रह को तीन से भाग देंगे, तीन पचे पंद्रह, तो चार तीन आठ का औसत पाँच हो जाएगा। घ, तो बीस किलोग्राम, तीस किलोग्राम, चालीस किलोग्राम और बाईस किलोग्राम का औसत, खाली स्थान है फिर किलोग्राम वहाँ पे लिखा हुआ है। तो देखिए बीस किलोग्राम, तो बीस जोड़, फिर है तीस किलोग्राम, तीस जोड़ चालीस, चालीस जोड़ बाईस, सबको हमको सबको पहले जोड़ देना है क्योंकि औसत बराबर होता है संख्याओं का योग, यानी जितना भी संख्या है सबको योग यानी जोड़ कर देना, जोड़ देना, बटा बटा में संख्याओं की संख्या एक दो तीन चार, चार संख्या है तो चार से भाग दे देंगे, तो कितना आ जाएगा। देखिए हम यहाँ पे लिखते हैं, तो बीस तीस पचास, पचास चालीस नब्बे, नब्बे और बाईस एक सौ बारह, नब्बे बाईस एक सौ बारह, तो हम लिखेंगे एक सौ बारह बटा चार। अब चार से एक सौ बारह को भाग देंगे तो कितना आएगा, देखिए चार दूना आठ, तीन इधर गया तो बत्तीस हो गया, चरी अठी बत्तीस, यानी बीस तीस चालीस बाईस किलोग्राम का औसत कितना होगा, अट्ठाईस किलोग्राम। तो किलोग्राम देखिए लिखा हुआ है खाली स्थान के बाद, तो आप आपको बस अट्ठाईस वहाँ पे भर देना है खाली स्थान में। तो बीस किलोग्राम, तीस किलोग्राम, चालीस किलोग्राम और बाईस किलोग्राम का औसत है अट्ठाईस किलोग्राम, ठीक है। अड़ा में प्रथम चार विषम संख्याओं का औसत, तो प्रथम चार विषम संख्या, तो एक सबको जोड़ देंगे, विषम संख्या पूछ रहा है जो दो से नहीं कटता हो, तो एक भी, एक दो से नहीं कटता है, तीन भी दो से नहीं कटता है, फिर पाँच, पाँच भी दो से नहीं कटता है, तो एक तीन पाँच सात, ये हो गया प्रथम चार विषम संख्या। विषम संख्या मतलब जो दो से विभाजित नहीं होता हो, तो कितना संख्या है, चार पूछ चार है यहाँ पे, एक दो तीन चार, तो चार से भाग दे देंगे तो कितना आ गया, सात पाँच बारह, बारह तीन पंद्रह, एक सोलह, सोलह बटा सोलह बटा चार यानी चार आएगा। प्रथम चार विषम संख्याओं का औसत कितना होगा, चार होगा। तो विषम संख्या मतलब जो दो से विभाजित ना होता हो या दो से जो कटता नहीं हो।
च दो पाँच सात और छः का औसत ज्ञात करने के लिए, देखिए दो पाँच सात और छः का औसत ज्ञात करने के लिए चार से भाग देते हैं, तो किसको चार से भाग देंगे, तो इसको जोड़ेंगे दो जोड़ पाँच जोड़ सात जोड़ छः। तो यहाँ पे कितना संख्या है, चार संख्या है, तो देखिए चार से हम भाग दे रहे हैं, तो वहाँ पे भी लिखा हुआ है चार से भाग देते हैं, तो किसको, तो जोड़ेंगे सात छः तेरह, तेरह पाँच अठारह दो बीस, तो बीस भागा चार यानी इसका औसत कितना होगा, पाँच होगा। लेकिन यहाँ पे पाँच नहीं भरेंगे हम, बीस भरेंगे, क्योंकि पूछ रहा है कि दो पाँच सात और छः का औसत ज्ञात करने के लिए बीस को चार से भाग देते हैं, तो बीस भरना है सिर्फ, ठीक है। तो पहला में हम क्या भरेंगे, चार भरेंगे, दूसरा में सात, तीसरा में पाँच, ग में घ में क्या भरेंगे अट्ठाईस, अड़ा में क्या भरेंगे चार, और इसमें बीस भरेंगे, क्योंकि सबको जोड़ करके दो पाँच सात और छः का औसत ज्ञात करने के लिए चार से किसको भाग देंगे, तो सबको जोड़ करके जो आएगा सात छः तेरह, तेरह पाँच अठारह दो बीस, यहाँ पे हम बीस भरेंगे, ठीक है। और बाकी सब में औसत भरना है। अब प्रश्न संख्या दो में कह रहा है औसत ज्ञात करें, तो देखिए इसमें भी औसत ज्ञात करना है। तो प्रश्न दो का औसत ज्ञात करना है किसका, पच्चीस और सैंतीस का। तो औसत बराबर बराबर हम जानते हैं क्या होता है, संख्याओं का योग, देखिए संख्याओं का योग बटा संख्याओं की संख्या। तो औसत बराबर होता है संख्याओं का योग बटा संख्याओं की संख्या। तो यहाँ पे पच्चीस और सैंतीस, तो पच्चीस और सैंतीस को जोड़ेंगे तो संख्याओं का योग हो गया, और संख्याओं की संख्या कितना संख्या है, दो संख्या है, तो दो से हम भाग दे देंगे, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, सात पाँच बारह, जोड़ेंगे हम, सात पाँच बारह, तीन दो पाँच एक छः, यानी बासठ बटा दो। तो बासठ को दो से भाग देंगे तो इकतीस दूनी बासठ होता है, तो इकतीस आ जाएगा, यानी पच्चीस और सैंतीस का औसत कितना हो गया इकतीस, तो इसका उत्तर हो जाएगा इकतीस। ख में पचास किलोग्राम और बहत्तर किलोग्राम, ठीक है। तो ख में देखिए पचास किलोग्राम जोड़ बहत्तर किलोग्राम बटा दो, यहाँ पे दोनों को जोड़ देंगे और दो संख्या है, पचास है और बहत्तर है, तो दो है तो दो से भाग दे देंगे, तो पचास किलोग्राम जोड़ बहत्तर किलोग्राम बटा दो, तो पचास और बहत्तर कितना हो जाएगा, दो सात पाँच बारह, एक सौ बाईस बटा दो बराबर कितना हो जाएगा, दो छक बारह, दो से भाग देंगे, दो छक बारह और एक बार में दो, यानी इकसठ किलोग्राम। तो पचास किलोग्राम और बहत्तर किलोग्राम का औसत कितना आ गया, इकसठ किलोग्राम। ग में है अस्सी रुपया और सौ रुपया, तो अस्सी रुपया जोड़ सौ रुपया बटा दो, तो अस्सी और सौ कितना हो गया, एक सौ अस्सी बटा दो रुपया, यानी इसका औसत कितना हो जाएगा, अस्सी और सौ को जोड़ करके दो से भाग देंगे। क्यों दो से भाग देंगे, क्योंकि दो संख्या है इसलिए दो से भाग देंगे और दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आ गया, नब्बे रुपया। तो अस्सी रुपया जोड़ सौ रुपया बटा दो कितना आ गया, नब्बे रुपया इसका औसत। अस्सी रुपया और सौ रुपया का औसत नब्बे रुपया। घ में है दो पूर्णांक एक बटा दो और चार पूर्णांक दो बटा तीन, तो दोनों को जोड़ देंगे और दो संख्या है, एक संख्या देखिए ये हो गया, एक संख्या ये, दो संख्या है तो दो से भाग देंगे, पूर्णांक तोड़ेंगे तो कितना होगा, दो दूनी चार, चार एक पाँच, पाँच बटा दो जोड़ चार तिया बारह, दो चौदह, चौदह बटा तीन बटा दो, ठीक है। तो अब हम लघुत्तम लेंगे, तो दो और तीन का लघुत्तम छः, देखिए दो और तीन का लघुत्तम भिन्न वाला जोड़ हो गया तो इसलिए हम लघुत्तम लेंगे। तीन और दो का लघुत्तम छः, दो तिया छः तो पाँच तिया पंद्रह, तीन दूना छः तो चौदह दूनी अट्ठाईस बटा में दो है, ठीक है, बटा में दो है। पंद्रह अट्ठाईस कितना हुआ, आठ पाँच तेरह, दो एक तीन एक चार, तैतालीस बटा छः बटा दो। तो यहाँ पे तैतालीस अंश है, छः हर है और दो अंश है, दूसरा भिन्न हो गया दो, तो अंश गुना हर होता है, यानी तैतालीस बटा छः गुना दो हो जाएगा। हर है छः और अंश है दो, दूसरा भिन्न का, ठीक है। तो ये दोनों गुना हो जाएगा छः, छः गुना दो, यानी कितना आ जाएगा इसका उत्तर, इसका उत्तर आ जाएगा देखिए तैतालीस बटा बारह, ठीक है। इसको हम पूर्णांक में ला देंगे तो बारह बारह या छत्तीस, छत्तीस सात तैतालीस होता है, तो सात बारह या छत्तीस सात शेषफल बचेगा, तो शेषफल को यहाँ पे लिखना है सात को बटा बारह, यानी तीन पूर्णांक सात बटा बारह। इसका औसत होगा दो पूर्णांक एक बटा दो और चार पूर्णांक दो बटा तीन का। तो इस तरह हम घ हल करेंगे। अड़ा में है चार दशमलव छः और पाँच दशमलव दो का, तो दोनों को जोड़ देंगे, चार दशमलव छः जोड़ पाँच दशमलव दो बटा दो, क्योंकि दो संख्या है चार दशमलव छः और पाँच दशमलव दो, तो कितना आ जाएगा, इन दोनों को जोड़ेंगे छः और दो आठ, यहाँ पे दशमलव देंगे पाँच चार नौ, नौ दशमलव आठ बटा दो, इसको भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, दो चौक आठ, एक इधर गया तो अठारह हो गया, तो दो नंबर अठारह यानी चार दशमलव नौ होगा इसका औसत। अड़ा में चार दशमलव नौ, तो दोनों को जोड़ेंगे तो देखिए छः और दो आठ, चार और पाँच नौ, यानी नौ दशमलव आठ को दो से भाग देंगे तो कितना आएगा चार दशमलव नौ, तो इसका औसत आ गया चार दशमलव नौ। छः में है आठ दशमलव पाँच मीटर जोड़ पाँच दशमलव सात मीटर बटा दो, तो यहाँ पे दोनों को जोड़ करके दो संख्या है आठ दशमलव पाँच और पाँच दशमलव सात को दो से भाग दे देंगे तो कितना आएगा, सात पाँच बारह, हाथ में रहा एक, आठ पाँच तेरह एक चौदह, चौदह दशमलव दो बटा दो, देखिए सात पाँच बारह, पाँच और सात बारह, हाथ में रहा एक, आठ पाँच तेरह एक चौदह, यानी चौदह दशमलव दो बटा दो, यानी इसको भाग देंगे तो दो सते चौदह, फिर दशमलव है तो दशमलव देंगे, फिर दो से दो को भाग देंगे तो एक बार में, यानी सात दशमलव एक मीटर। तो आठ दशमलव पाँच मीटर और पाँच दशमलव सात मीटर का औसत हो गया सात दशमलव एक मीटर। छः में चालीस, पच्चीस और अट्ठाईस का औसत पूछ रहा है तो तीनों को जोड़ देंगे, चालीस जोड़ पच्चीस जोड़ अट्ठाईस, तो तीन संख्या एक चालीस पच्चीस अट्ठाईस, तीन संख्या हुआ तो तीन से भाग देंगे, पाँच आठ पाँच तेरह, हाथ में रहा एक, दो दो चार, चार चार आठ, आठ एक नौ, तिरानवे आ गया तीनों को जोड़ने पे, बटा तीन है तो तिरानवे को तीन से भाग देंगे तो कितना आएगा, तीन तिहाई नौ और एक, इकतीस तिहा तिरानवे होता है तो इकतीस हो गया इन तीनों का औसत। चालीस पच्चीस और अट्ठाईस का औसत कितना हो गया, इकतीस। ज में है।